हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो कैप्शन आपने पढ़ा होगा और बहुत बड़ा Reality चेक है सर, जो आपका रिजल्ट है CS Executive New Syllabus Group 1 का। सब लोग हैरान हैं कि बाकी सारे रिजल्ट्स बहुत अच्छे आए हैं, डबल डिजिट है और बहुत ज़्यादा रिजल्ट आए हैं, फिर एग्जीक्यूटिव न्यू सिलेबस ग्रुप 1 को क्या हो गया, वो सिंगल डिजिट में कैसे रह गया? मुझे पर्सनली कुछ खास सरप्राइज़ नहीं हुआ है। मैं तो काफ़ी समय से अलार्म्स बजाते आया हूँ कि भाई ये ग्रुप वैसा है नहीं, और जो लोग अपीयर कर रहे हैं वो भी अलग हैं। मतलब एक 18-19 साल का बच्चा सी एस ई टी पास हो रहा है और वो मात्र 3-4 महीने के बाद मॉड्यूल 1 दे रहा है एग्जीक्यूटिव न्यू सिलेबस में। तो मुझे उनसे कोई खास एक्सपेक्टेशन है भी नहीं, क्योंकि वो बच्चा है। एक तो उसमें उतनी मैच्योरिटी नहीं है, एक प्रोफेशनल कोर्स में जितने सीरियसनेस से चीज़ें करनी होती हैं वो रिदम में अभी तक वो आए नहीं हैं, क्योंकि ई टी ऑनलाइन है, ठीक है, बैठे-बैठे रिमोट प्रॉक्टर मोड से घर बैठे आपने अगर वो पास कर ली है, आप सेंटर तक भी नहीं गए हो, आपने रिटर्न पेपर्स नहीं दिए हैं, तो बेसिकली उनका पहला अटेम्प्ट था, ठीक है। तो फर्स्ट स्ट्रोक में इतने कम टाइम में इतने अंडर प्रिपरेशन से, ठीक है, मत कौन पास होगा, समझ रहे हो आप, समझो बात को कि बहुत ज़्यादा डिसहार्टन होने की भी ज़रूरत नहीं है। बुरा आपको इसलिए लग रहा होगा क्योंकि आपके मन में काफ़ी लोगों ने हवा भर दी थी, आपको कुछ सपने दिखाए गए थे कि नहीं हो जाएगा, आप कर लो और ये एंड वो। तो ये पार्ट एंड पार्सल है इस फील्ड का। रियलिटीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, पॉसिबिलिटीज़ क्या-क्या होती हैं आपको पता होनी चाहिए कि आप सब्जेक्ट्स देखो, ग्रुप 1 के सब्जेक्ट्स देखो, दो बहुत बड़े सब्जेक्ट्स हैं, हाथी मैं उसको कहूँगा, हाथी जैसे दो बड़े सब्जेक्ट्स हैं। आप कैसे 3-4 महीने में आपको लगता है कि आप कर लोगे? क्योंकि ई टी और जो अगला अटेम्प्ट, पहला, अ, एलिजिबल अटेम्प्ट आपको मिलता है, हार्डली 4-5 महीने की गैप में होता है, और एक डेढ़ महीना तो बच्चे ऐसे ब्लिंक ऑफ द आई में वेस्ट हो जाता है। आप रजिस्टर करोगे, मॉड्यूल्स वगैरह आएंगे, आप सोचोगे कि भाई किसकी क्लासेस लेनी है, सेल्फ करना है, ये करना है, ये सब सोचोगे, 15-20 दिन एक महीना तो वहीं निकल जाता है। फिर प्री एग्जाम्स, ओ डी ओ पी, फिर एग्जाम फॉर्म भरेंगे, ये करेंगे, उसमें टाइम वेस्ट होता है। मतलब इफेक्टिवली एक बच्चा पढ़ ही कितना रहा है, क्या ही उम्मीद रखेगा वो पास होने की।
तो ये सब रीज़न है ये सिंगल डिजिट रिजल्ट के पीछे। तो I am really not surprised. मुझे बस इन लोगों से जो भी बच्चे फेल हुए हैं, जो कि बहुत ही बहुत ही यंग एज में हैं, मुझे उनके मिसबिहेवियर से भी ज़्यादा बुरा नहीं लग रहा है, क्योंकि वो बहुत ही यंग हैं, 19-20 साल के बच्चे हैं वो। तो अगर वो पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हैं और पहली बार उन्होंने फेल देखा है, सिंगल डिजिट के मार्क्स उन्होंने अपनी मार्कशीट में पहली बार देखे हैं, तो जाहिर सी बात है उनको बुरा लगेगा और वो गुस्सा टीचर्स पे भी आएगा ही आएगा। I am I am not surprised और मुझे बिल्कुल भी इसलिए बुरा भी नहीं लग रहा है। बट मैं ये वीडियो इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि बेटा welcome to company secretary course, ठीक है, मैं उनको welcome करने आया हूँ कि आपको शायद कुछ अलग ही सपने दिखाए गए हैं, आपको कुछ अलग ही बातें बताई गई हैं। प्रोफेशनल कोर्स है, पासिंग परसेंट काफ़ी कम ही रहता है, काफ़ी ज़्यादा मेहनत आपको करनी है, इसका अंदाज़ा आपको इससे आ गया होगा आपके मार्क्स देख के। तो बस अब लग जाओ, जो हो गया वो हो गया, ठीक है, कैसे हुआ क्यों हुआ उससे कोई फ़ायदा नहीं है। रिजल्ट आ चुका है, अगली एग्जाम सर पे बैठी हुई है और पढ़ाई के लिए बहुत कुछ है। तो मैं बस आपको पॉजिटिव रहने के लिए आ, कहने आया हूँ कि आप पॉजिटिव रहें। अभी हो सकता है नेगेटिव जोन में जाने की ज़रूरत नहीं है, ब्लेम गेम खेल के कोई फ़ायदा है नहीं। अब तो आपको रियलिटीज़ पता चल गई हैं, अब तो पेपर की लेवल क्या है आपको पता चल गई है, कितने अंडर प्रिपेयर्ड थे आप वो आपको अब अंदाज़ा आ गया है, कितना पेपर आप सॉल्व कर पाए वो भी आपको सब पता चल गया है। तो अब जब आपको सब पता पता चल गया है, अब आप राइट ट्रैक पे हो और अब एटलीस्ट आप एक और गलती मत करो, टाइम वेस्ट करके ब्लेम गेम खेल के कोई फ़ायदा नहीं है। अच्छे से पढ़ाई करो, अच्छे से पढ़ो। अभी काफ़ी बच्चों ने सेल्फ स्टडी भी की हुई, ये हमारे ग्रेजुएशन में भी टॉपिक्स थे। अरे भाई ग्रेजुएशन अलग है, कहाँ कंपनी सेक्रेटरी कोर्स को ग्रेजुएशन के से कंपेयर कर रहे हो आप, ठीक है। तो आप सोचो, आप क्या सोच के क्या डिसीजंस ले रहे हो। अच्छे से प्रोफेशनली पढ़ो। कंपनी लॉ बहुत वास्ट है, कंपनी लॉ से बहुत एक्सपेक्टेशन है आईसीएसआई को आपसे, बहुत इन डेप्थ क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ज़्यादा केस स्टडीज़ आती हैं, बहुत ज़्यादा डेप्थ है उस सब्जेक्ट में। तो आपको उस डेप्थ में जाके पढ़ना पड़ेगा, उस सब्जेक्ट को रिवाइज करना पड़ेगा अच्छे से। CAFM के लिए तो मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, दो सब्जेक्ट को मर्ज करके एक हाथी सब्जेक्ट आपको दिया गया है, पूरा का पूरा प्रैक्टिकल है। अभी भी मैं कमेंट्स पढ़ रहा हूँ बच्चों के, सर मैराथन ले लो। क्या बोलूँ मैं, मतलब बच्चों जैसा बिहेवियर है। जिस पेपर में 135 मार्क्स का ऑप्शन मिला के जो पेपर है, 135 में से 30 मार्क्स का ही थ्योरी आ रहा है, वो 30 मार्क्स का मैराथन लेके आप पास हो जाओगे क्या? मतलब आपकी क्या सोच है, मुझे उस पर बहुत ताजुब होता है कि आप क्या मिसगाइडेड, क्या लेवल पे मिसगाइडेड हो, मुझे तरस आता है।
थ्योरी का वेटेज मात्र 30 से 31 मार्क्स का है, जो कि ऑप्शन में आ रही है। आपको अंदाज़ा भी नहीं है कि थ्योरी है कितनी। दो सब्जेक्ट्स हैं पूरे, सीए अलग है, एफएम अलग है, हर चैप्टर में थ्योरी है। 19 चैप्टर्स हैं आपको और 19 के 19 चैप्टर में पूरी थ्योरी है। और वेटेज कितना है? 30 मार्क्स। कितने क्वेश्चन आ रहे हैं? 6 से 7 क्वेश्चन आ रहे हैं बस। 250 प्लस टॉपिक्स हैं आपको, 250 प्लस टॉपिक्स आप चाहते हो कि मैं मैराथन में पढ़ाऊं और 6 से 7 क्वेश्चन आएंगे। और उसमें से भी क्या गारंटी है कि मैं पढ़ाऊंगा उसमें से सारे के सारे क्वेश्चन मेरे पढ़ाने में से ही आएंगे? सोच के देखो। रेशो प्रपोर्शन बचपन में पढ़ा होगा कि कितना टाइम दे रहे हैं, कितना पढ़ रहे हो, कितना उसका मार्क्स का वेटेज है। कुछ तो बेसिक दिमाग लगाओ कि यहाँ पे थ्योरी का कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है। वो जो आप ट्रेडिशनल मैराथन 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 पागलो टाइप सुने हो, देखे हो, वो एमसीक्यू पेपर थे। मेरे जो सीएमए एफएम भी आपने सुने होंगे, जिसके वजह से आप ये चैनल पे हो, वो सब एमसीक्यू पेपर थे, इसीलिए वो काफ़ी हेल्पफुल थे। जो पढ़ाया जा रहा है उसमें से आता है, छपता है, इसीलिए इतनी तारीफें होती हैं। वहाँ पेपर पैटर्न अलग है, आपका न्यू सिलेबस का पेपर पैटर्न अलग है। प्लीज अप्रिशिएट इट, ठीक है। बीकॉम टाइप या एकदम ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चों टाइप बिहेव मत करो। तो CAFM काफ़ी अलग सब्जेक्ट है, पूरा प्रैक्टिकल है, रिटर्न है, आया है। मुझे बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है कि ये प्रैक्टिकल का मैराथन कैसे लेते हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल कैसे रिवाइज कराऊं मुझे नहीं आता, ठीक है। प्रैक्टिकल रिवाइज करना मुझे नहीं आता है। मुझे, मैं सीए हूं तो मुझे पता है कि प्रैक्टिकल पढ़ाया जाता है, प्रैक्टिकल रिवाइज कैसे कराते हैं मुझे भी नहीं आता, ऑनेस्टली बता रहा हूँ। क्या माइंडसेट से मैं रिवाइज कर रहा हूँ मुझे नहीं पता, कि ऑडियंस इतनी अलग है, आप इतने अलग अलग बच्चे हो, 90% आप बच्चे सेल्फ स्टडी वाले हो जिनको वो आता ही नहीं है, तो वो रिवाइज रिविजन वीडियो से कैसे समझ लेंगे? कुछ समझ में आ रहा है? तो थोड़ा सा सब्जेक्ट को समझो। मतलब मुझे वही ख्याल में आ रहा है कि बच्चों को सब्जेक्ट्स क्या है, पेपर पैटर्न क्या है, कैसे पढ़ना है, कुछ भी नहीं पता। तो थोड़ा सा डेप्थ में जाओ, डेप्थ पकड़ो सब्जेक्ट की, देखो क्या आ रहा है, आपसे क्या एक्सपेक्टेड है, और उसके हिसाब से आप प्रिपेयर करो। और कोई शॉर्टकट नहीं है, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ। अभी भी मुझसे बच्चे पूछते हैं कि सर इंपॉर्टेंट चैप्टर बता दो। अरे हर चैप्टर से इक्वल वेटेज आ रहा है। मैंने CAFM के चैप्टर वाइज जो पास पेपर हुए हैं उसका वेटेज तक दिया हुआ है, हर चैप्टर से क्वेश्चन आते हैं।
ऑलमोस्ट सबसे एक एक क्वेश्चन आ रहा है। एक दो चैप्टर क्योंकि है ही बड़े, उसमें सात आठ नौ दस यूनिट्स हैं, तो उसमें से तीन चार क्वेश्चन आ रहे हैं। अरे पर यूनिट्स भी तो चार पांच है ना उसके अंदर, मतलब हर मेजर टॉपिक में से एक क्वेश्चन आ ही रहा है। तो इसमें अब मैं कैसे बताऊं क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं, अरे सब में से ही क्वेश्चन आ रहा है। Loop sided one sided weightage है ही नहीं ना। इंपॉर्टेंट चैप्टर का जो कंसेप्ट पैदा हुआ था वो क्यों हुआ था भाई, कुछ चैप्टर में से बहुत ज़्यादा आ रहा है, कुछ चैप्टर में से बहुत कम आ रहा है, तो भाई उसको कम प्रायोरिटी दे सकते हैं, स्किप कर सकते हैं, व्हाटएवर। ऐसा कुछ CAFM में नहीं है, हर टॉपिक में से एक प्रैक्टिकल आ रहा है। आप देख सकते हो, पेपर आपके सामने है। I hope आप थोड़ा सा Reality चेक ले रहे हो। तो अच्छे से बैठो, फेस करो। आपसे गलतियां हुई हैं, लोगों ने आपको मिसगाइड किया है, आपको गलत सपने दिखाए हैं कि तीन तीन चार चार महीने में पढ़ के ग्रुप वन हो जाता है, जबकि आपका बैकग्राउंड सिर्फ CSEET का रहा है। पॉसिबल ही नहीं है। मैंने हमेशा, आप मेरा वीडियो उठा के देख लो, हमेशा मैंने अटेम्प्ट स्किप करके अगले अटेम्प्ट में बोथ ग्रुप देने का ही सजेशन दिया है, क्योंकि तीन चार महीने में ऐसा बच्चा जिसने रिटर्न पेपर्स ही नहीं दिए हैं, जिसको प्री एग्जाम के बारे में नहीं पता, ओडीओपी नहीं पता, रजिस्ट्रेशन वो कर रहा है, उसको मॉड्यूल्स एक महीने बाद मिलेंगे, ऐसा बच्चा तीन महीने में कैसे प्रिपेयर करेगा? जबकि इस कंपनी लॉ के आप वीडियो लेक्चर्स किसी से भी लेंगे, 180 घंटे, 200 घंटे, CAFM किसी भी फैकल्टी से लेंगे, 180, 200, 250 आवर्स के वीडियो लेक्चर होते हैं। तीन महीने में आप क्या ही देख के कैसे पढ़ोगे? खुद से भी तो पढ़ना पड़ता है, खुद से भी तो प्रैक्टिस करनी पड़ती है प्रैक्टिकल क्वेश्चन की। सिर्फ वीडियो देख के आप वहां एग्जाम में सब टैली करके थोड़ी आओगे, खुद बैठना पड़ता है, क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ते हैं, टेस्ट सीरीज देनी पड़ती है। ये सब तीन चार महीने में नहीं होता। तो ये सब रियलिटीज आपको पता चल गई हैं। तो अब आप एटलीस्ट राइट डायरेक्शन में एफर्ट्स लीजिए, डेफिनेटली आप पास हो सकते हैं। अगर आप राइट डायरेक्शन में सही एफर्ट्स लेंगे आप डेफिनेटली पास हो सकते हैं, बट शॉर्टकट कुछ भी नहीं है, शॉर्टकट बिल्कुल भी नहीं है। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करने आया हूँ, सही डायरेक्शन में सही एफर्ट्स लीजिए। अभी भी अच्छा खासा टाइम है, अभी भी अच्छा खासा टाइम है। अभी भी अगर आपने अपने वीकनेसेस अच्छे से आइडेंटिफाई कर लिए, उन पे अच्छे से काम कर लिया, बेसिक्स पे अच्छे से काम कर लिया, राइटिंग प्रैक्टिस अच्छे से कर ली, तो आपको अभी भी बहुत अच्छे चांसेस हैं, बहुत अच्छे चांसेस हैं। टाइम है आपके पास और आपका एक्सपीरियंस अभी आपको काम आएगा। तो all the very best, all the very best, ठीक है। पॉजिटिवली लेना, पॉजिटिवली लेना इस चीज़ को। डिसलाइक से मैं डरता हूँ नहीं, ठीक है। डिसलाइक से मुझे आजकल कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। डिसलाइक भी कर सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पर फेस करो रियलिटी को। फेल हो चुके हो तो एटलीस्ट अब राइट ट्रैक पे आ जाओ। टीचर्स से गाइडेंस लो, फ्रेंड्स से गाइडेंस लो, जिससे, जिस पे आपको भरोसा आता है, जो आपको सही लगता है गाइडेंस दे रहा है, उससे आप गाइडेंस लेके अब आगे बढ़ो, ठीक है। चलिए, thank you so much and I hope कि आप अच्छे से एक स्टडी शेड्यूल बना के प्रॉपर प्लानिंग करके अब आप दिसंबर 24 का प्रिपरेशन करेंगे। Thank you so much.